बहुत सारे पेशेंट्स हमसे आके ये पूछते हैं कि साहब क्या मेरी एज है हेयर ट्रांसप्लांट के लिए या नहीं, या फिर मैं हेयर ट्रांसप्लांट के लिए आइडियल कैंडिडेट हूँ या नहीं। तो आज हम इस वीडियो में इसी टॉपिक पे चर्चा करेंगे। देखिए, जहाँ तक एज की बात है, एज एक ऐसा फैक्टर है कि स्पेसिफिकली फॉर हेयर ट्रांसप्लांट कि अगर आप मेडिकली फिट हैं, आपका डोनर एरिया अच्छा है और आपका स्कैल्प की स्किन हेल्दी है, तो एक तरह से साइंटिफिकली प्रूवन ऐसा कोई फैक्ट नहीं है कि जिसमें ये कहा जाए कि मेरे को इस एज के बाद हेयर ट्रांसप्लांट करवाना चाहिए या इस एज के पहले करवा लेना चाहिए। हेयर ट्रांसप्लांट मेडिकल फिटनेस और आपके जो डोनर एरिया है उसके पे डिपेंड करते हुए, आपका रिसिपिएंट एरिया की स्किन की हेल्थ को देखते हुए हम किसी भी एज में यूजुअली कर सकते हैं। पर फिर भी मिनिमम एक जो एज हम लेके चलते हैं वो हम 21 साल के आसपास की लेके चलते हैं कि हम 21 साल के बाद ही हेयर ट्रांसप्लांट करेंगे। उसका रीज़न ये है कि 21 साल में अगर आपका बॉल्डनेस का जो एरिया है अगर वो है तो हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि आपका एरिया बहुत जल्दी आगे इंक्रीज़ करेगा बॉल्डनेस का और आपको मल्टीपल सेशंस की ज़रूरत पड़ सकती है। तो इस तरह से एक जिसे हम कहते हैं कि पेशेंट्स के एग्जामिनेशन और उससे ही हम डिसाइड करते हैं कि आप हेयर ट्रांसप्लांट के लिए आइडियल कैंडिडेट हैं कि नहीं। उसके अंदर एक सबसे ज़रूरी चीज़ जो आती है वो आती है ग्रेड ऑफ बॉल्डनेस। अगर हम ग्रेड ऑफ बॉल्डनेस की बात करें तो मिनिमम ग्रेड वन से लेके मैक्सिमम ग्रेड सेवन तक बॉल्डनेस जाती है मेल्स के अंदर, स्पेसिफिकली एंड्रोजेनिक एलोपीसिया के अंदर। तो ग्रेड थ्री, ग्रेड फोर तक के पेशेंट्स जो होते हैं उनके रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं और वो एक तरह से आइडियल कैंडिडेट होते हैं हेयर ट्रांसप्लांट के लिए। ग्रेड फाइव के पेशेंट्स के अंदर भी यदि हम कॉम्बिनेशन टेक्निक्स या नंबर ऑफ ग्राफ्ट्स को बढ़ा दें तो रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आते हैं। अगर हम बात करें ग्रेड सिक्स एंड्रोजेनिक एलोपीसिया या मेल पैटर्न बॉल्डनेस के पेशेंट्स की, तो उनके अंदर ग्राफ्ट्स की रिक्वायरमेंट्स बहुत बढ़ जाती है और एक सेशन में पूरा कवर होना वो पॉसिबल नहीं होता है। इसी तरह अगर हम ग्रेड सिक्स की जैसे बात करें तो ग्रेड सेवन की भी बात करें तो यूजुअली ग्रेड सेवन के पेशेंट्स आइडियल कैंडिडेट नहीं होते हैं, क्योंकि एरिया इतना बड़ा होता है बॉल्डनेस का कि जिसे कि हम एक लिमिटेड जो सोर्स होता है हमारे पास डोनर एरिया, उससे हम कवर नहीं कर पाते। पर ऐसे केसेस में अगर रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस हैं और पेशेंट को ये पता है कि हम डोनर एरिया स्कैल्प के अलावा बियर्ड, चेस्ट या प्यूबिक एरिया के हेयर लेके और एक रीजनेबल डेंसिटी दे सकते हैं, उसमें हाई डेंसिटी नहीं होती है, लेकिन फिर भी ग्रेड सिक्स, ग्रेड सेवन के अंदर हम इस तरह से कवर कर सकते हैं कि जस्ट आपके स्कैल्प पे बाल हैं, लेकिन फिर भी ग्रेड सिक्स और ग्रेड सेवन के जो पेशेंट्स होते हैं वो आइडियल कैंडिडेट्स नहीं होते हैं।
इसके बाद एक और फैक्टर जो डिसाइड करता है कि आप आइडियल कैंडिडेट हैं कि नहीं हेयर ट्रांसप्लांट के लिए, वो है आपका डोनर एरिया की कंडीशन। देखिए, अगर डोनर एरिया बिल्कुल जिस जिसे हम कहते हैं डोनर एरिया में बाल बहुत अच्छे हैं, बहुत घने हैं, तो आप एक आइडियल कैंडिडेट हैं हेयर ट्रांसप्लांट के लिए। दूसरा, डोनर एरिया के जो बाल हैं उनकी जो थिकनेस है वो एक जैसी है, वो एक तरह से वेरी नहीं कर रही है, पतले मोटे बाल नहीं है, उनका टेक्सचर अगर अच्छा है तो अगेन आप एक आइडियल कैंडिडेट हैं हेयर ट्रांसप्लांट के लिए। जहाँ पे डोनर एरिया के अंदर डेंसिटी थोड़ी सी कम होती है या फिर बालों की थिकनेस मोटा पतला होता है, वो patient usually hair transplant fail होने के चांसेस उनमें काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। इसके बाद एक और फैक्टर जो डिसाइड करता है आपका हेयर ट्रांसप्लांट के लिए आइडियल कैंडिडेट है या नहीं, वो है आपका रिसिपिएंट एरिया, मतलब कि आपका जो टॉप स्कैल्प के फ्रंट और टॉप की जो स्किन है। देखिए, अगर इसमें किसी तरह का कोई इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन यानी कि कोई रेडनेस या कोई फंगल इन्फेक्शन या और कोई बीमारी नहीं दिख रही है आपके डॉक्टर को, तो डेफिनेटली उस एरिया के अंदर बाल आराम से ट्रांसप्लांट किए जा सकते हैं और हेयर ट्रांसप्लांट को सक्सेसफुल होने के चांसेस काफ़ी अच्छे रहते हैं और वो आपको एक तरह से अगेन आइडियल कैंडिडेट बनाती है हेयर ट्रांसप्लांट के लिए। इसके अलावा एक और फैक्टर जो डिसाइड करता है आपकी सिचुएशन हेयर ट्रांसप्लांट के लिए, वो है आपकी मेडिकल फिटनेस। देखिए, हेयर ट्रांसप्लांट एक तरह की सर्जरी है, एक तरह का प्रोसीजर है जो कि छः से आठ घंटे चलता है, तो उसके लिए आपका मेडिकली फिट होना बहुत ज़रूरी है। आपकी मेडिकल फिटनेस से मतलब है अगर आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम है, जैसे हाइपरटेंशन यानी कि बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर या डायबिटीज़ या थायराइड रिलेटेड कोई प्रॉब्लम या कोई और दूसरी तरह की मेडिकल प्रॉब्लम, तो आप उसके बारे में अपने डॉक्टर को बताइए और जो दवाइयाँ आप ले रहे हैं वो आप कंटिन्यूसली लेते रहें। अगर आपकी ये सब जो प्रॉब्लम्स हैं, मेडिकल इश्यूज़ हैं, अंडर कंट्रोल है, तो भी आप एक तरह से फिट, और आप मेडिकली अगर फिट हैं तो भी आप एक तरह से कैंडिडेट बन जाते हैं हेयर ट्रांसप्लांट के लिए। हाँ, अगर इन्हीं में से कोई चीज़ आपकी ठीक नहीं है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में नहीं है, डायबिटीज़ आपके कंट्रोल में नहीं है, तो पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में और ड्यूरिंग सर्जरी प्रॉब्लम्स होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो ऐसे केसेस में हम एडवाइस करते हैं कि आप पहले ये मेडिकली आप फिट होइए, आप ब्लड प्रेशर अपना कंट्रोल कीजिए, दवाई लेके कीजिए, डायबिटीज़ अगर है तो ब्लड शुगर कंट्रोल कीजिए, और किसी भी तरह की अगर अपने को मेडिकल प्रॉब्लम है तो वो भी अपन अगर कंट्रोल कर लेंगे तो अपन हेयर ट्रांसप्लांट उसके बाद आराम से कर सकते हैं, अपन कॉम्प्लिकेशन रेट काफ़ी कम कर सकते हैं और आप एक तरह से आइडियल कैंडिडेट हो सकते हैं हेयर ट्रांसप्लांट के लिए। तो अगर मैं नटशेल में बात करूं कि आप आइडियल कैंडिडेट हैं या नहीं हेयर ट्रांसप्लांट के लिए, तो उसके लिए कुछ बेसिक चीज़ें आप खुद भी असेस कर सकते हैं और बाकी चीज़ों के लिए जब भी आप अपने डॉक्टर से, प्लास्टिक सर्जन से कंसल्ट करेंगे, वो आपको और अच्छे से डिटेल्स में बता पाएंगे कि आप आइडियल कैंडिडेट हैं या नहीं हेयर ट्रांसप्लांट के लिए। Thank you.